Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आप सब आज ये बात जानते होंगे कि आज 10 10 पोर्टल खुला है। कई लोग आप में से ऐसे हैं जो tarot के लिए या फिर इन चीज़ों के लिए नए हैं, तो मैं आपको ये बात बता दूं कि ये जो पोर्टल्स होते हैं इनका मतलब होता है एनर्जी के चेंजेस, ठीक है। तो हर साल ऐसे नाइन नाइन आता है, टेन टेन आता है, इलेवन इलेवन आता है एंड ट्वेल्व ट्वेल्व आता है, ठीक है। तो ये अलग-अलग पोर्टल्स होते हैं जो हमारी मटीरियलिस्टिक चीज़ें या थ्री डी की जो भी चीज़ें हैं, ये फिर कुछ ऐसे काम जो हमारे स्टार्टिंग से अटके होते हैं वो इन पोर्टल्स पर जाकर कहीं ना कहीं कंप्लीट होते हैं, ठीक है। इन पोर्टल्स को आपको सेवन सेवन पोर्टल से ज़्यादा काउंट करना चाहिए, वन वन टू टू वो तो हर एक चीज़ में बिगनिंग वाला फेज़ होता है, ठीक है। जो कंप्लीशन वाला फेज़ होता है उससे मैं तो यही कंसीडर करती हूँ कि जो टेन टेन वाला पोर्टल होता है उसमें आपका एक साइकिल पूरा कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो अब ये पोर्टल खुल गया है, तो ये पोर्टल आपकी लाइफ के अंदर क्या चेंजेस लेकर आएगा, ये पोर्टल आपकी लाइफ को किस तरह से बदलने वाला है, ये आज हम जानेंगे, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए pick a card reading ही लेकर आई हूँ। स्क्रीन पर आपको दो इमेजेस नजर आएंगे, दोनों इमेजेस को बड़े ध्यान से देखिएगा। आंखें बंद करने पर जो भी इमेज आपको नजर आती है आप वो वाली पाइल को चूज कर सकते हैं। Image number one is pile number one and image number two is pile number two. So जिन्होंने इमेज नंबर वन चूज किया है, आइए आपके लिए जानते हैं कि इस पोर्टल से आपकी लाइफ में क्या बदलाव होने वाला है। सो, जब तक मैं कार्ड शफल करती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो, आइए जानते हैं ये पोर्टल आपकी लाइफ के अंदर क्या बदलाव लेकर आया है, क्या चेंजेस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, सो पहला कार्ड है टेंडर एम्ब्रेस का कार्ड है। The next card is roots of abundance का कार्ड है। The next card over here is broken open का कार्ड है। The next card is divine matrix का कार्ड है। The next card is quieting the mind का कार्ड है and bottom of the deck पर एंडलेस पॉसिबिलिटीज का कार्ड है।
सो, जिन्होंने इमेज नंबर वन चूज किया है, देखिए आपकी लाइफ के अंदर ना किसी चीज़ को लेकर आप डिवाइन टाइमिंग की वेट कर रहे थे और ये डिवाइन टाइमिंग अब आ गई है। अब आपका जो भी सपना है वो पूरा होगा और वो सपना इतनी खूबसूरती से पूरा होगा, जिस चीज़ को लेकर आज आप ये समझते हैं कि वो चीज़ असंभव है, अगले दस दिनों में वो चीज़ किसी ना किसी डायरेक्शन में ज़रूर मूव करेगी, ठीक है। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपकी तरफ को पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही आएगा, ठीक है। तो एक डिवाइन टाइमिंग जो होती है ना लाइफ में, वो टाइम है अगले दस दिन का आपके पास। तो इस टाइम को वेस्ट नहीं करना है। आपको अगर किसी चीज़ को लेकर गाइडेंस मिलती है तो समझ लीजिएगा कि ईश्वर गाइडेंस दे रहे हैं, उस गाइडेंस को आपको फॉलो करना है, ठीक है। और अगर कुछ चीज़ें अपने आप से आपकी लाइफ में हो रही हैं तो उन्हें एक्सेप्ट भी करना है। एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में रहने की ज़रूरत है यहाँ पर आपको, ओके। तो ये एनर्जी है यहाँ पर। The next is quieting the mind का कार्ड है। देखिए अब अगले दस दिनों में आपकी इंट्यूशन आपको बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस देने वाली है। आपकी इंट्यूशन आपको पहले ही बता देगी कि अब आपकी लाइफ के अंदर ये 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 चीज़ें घटित होने वाली हैं, तो उन चीज़ों के ऊपर आपको फोकस करना है। ये बदलाव है जो आप अपनी इंट्यूशन की आवाज़ को सुन नहीं पा रहे थे, वो आवाज़ यहाँ पर क्लियर होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। और इस आवाज़ को सुनकर भी अनसुना नहीं करना। आप जिस शांति की तलाश कर रहे हैं ना कि जिंदगी पीसफुल हो जाए, वो शांति तभी हासिल होगी जब आप अपनी इनर सेल्फ से जुड़ेंगे, ठीक है। तो चेंज इन एनर्जीज का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि कुछ साइकिल्स बाहर कंप्लीट हो रहे हैं, कुछ साइकिल्स ऐसे भी हैं जो आपके अंदर भी कंप्लीट होंगे। जो लोग स्पिरिचुअली एक्टिव हैं आपके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है ये। वन जीरो वन जीरो का टाइम है ये, मतलब कुछ आपकी जो असेंशन की एनर्जीज चल रही हैं, कुछ चेंजेस उनमें आएंगे। हो सकता है कि आपको कुछ चीज़ें विजिबली अभी नज़र आ रही थी या महसूस कर पा रहे थे, वो महसूस होनी बंद हो जाए, क्योंकि वहाँ से आपकी एनर्जी शिफ्ट हो जाएगा। आप असेंशन की एनर्जीज की और आगे बढ़ते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। इस वक्त में जिन फियर्स को आपने अपने अंदर दबा कर रखा है ना, जो आपको ऐसा लग रहा है कि अब आप इन फियर्स को ओवरकम ही नहीं कर सकते हैं, इन फियर्स पर आकर आप अटक गए हैं, जहां पर आपको ये चीज़ें महसूस हो रही हैं, वो आपका जो डर है वो किसी ना किसी फॉर्म में बाहर निकलेगा। आप एक बार तो घबरा जाएंगे कि ये डर इस तरह से मेरा क्यों रिलीज हो रहा है, जो इस बात से मैं डर रहा था या डर रही थी वही चीज़ होनी शुरू हो गई, लेकिन वो आपका बबल बर्स्ट होना ज़रूरी है, ठीक है। वो बबल बर्स्ट होगा, आप अंदर से बिल्कुल शैटर्ड फील करेंगे, ठीक है, और उसके साथ नई ऊर्जा का निर्माण होगा।
ये बदलाव आएगा। The next is roots of abundance. अब आप अपनी लाइफ के अंदर जो भी अबंडेंस हासिल करेंगे ना, वो सुपरफिशियल नहीं होगी, मतलब ऊपर ऊपर से अबंडेंस नहीं मिलने वाली आपको। अब आपको जो भी खुशियां मिलेंगी ना, वो इतनी मजबूती से मिलेंगी कि उन खुशियों को आपसे कोई छीन नहीं पाएगा। परमानेंट हैप्पीनेस जहां पर भी मिलेगी, जितनी भी मिलेगी, ठीक है। तो अब आपको आपकी लाइफ के अंदर हर एक चीज में संपन्नता महसूस होगी और धीरे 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 ये एनर्जीज अब चैनलाइज हो रही हैं, ठीक है। तो अगले दस दिन में जो भी फैसले बनाने हैं ना, अपने पास्ट को कंसीडर करके मत बनाइएगा, अपने फ्यूचर के ऊपर फोकस करके बनाइएगा, ओके। यहाँ पर टेंडर एम्ब्रेस का कार्ड है। देखिए, अभी तक ना आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर आगे बढ़ रहे थे, मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकती हूँ, क्योंकि अंदर से वो मजबूती महसूस हो रही थी आपको, वो दर्द जो है आपका, आपने उसको अपनी स्ट्रेंथ बना लिया था। लेकिन अब वो दर्द रिलीज होगा और ऐसा कोई पर्सन आपको जीवन में मिलने वाला है जो आपके इस दर्द को समझेगा और आपको ना बच्चों की तरह संभालेगा, ठीक है। और इस चीज़ की आपको ज़रूरत है। मतलब अगर मैं इसको एक लाइन में कहूँ तो वो ये होगा कि आपकी इमोशनल हीलिंग अगले दस दिनों में होने जा रही है, ठीक है। ये एनर्जी है यहाँ पर आपके लिए। देखिए, ये पोर्टल खुल तो पहले से जाता है, लेकिन इसकी एनर्जीज आज से शार्प हो जाएंगी, ठीक है। तो अगले दस दिन और पिछले दस दिन ये सब कंसीडर होते हैं इसमें, ठीक है। The next is endless possibilities का कार्ड है। देखिए, अब अगले दस दिन में आपको बहुत सारी चीज़ों में संभावनाएं नजर आएंगी, जहां पर आपके अकॉर्डिंग कुछ बचा ही नहीं है, कुछ अब हो ही नहीं सकता है, वहां पर आपको रास्ते मिलने शुरू हो जाएंगे जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि आपकी लाइफ इस स्टक जोन से बाहर निकले, ठीक है। तो अब आप एंडलेस पॉसिबिलिटीज की ओर बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ये टेन टेन पोर्टल ये चेंजेस आपकी लाइफ में लेकर आ रहा है। आइए अब हम एक और डेक से जानते हैं कि इस टेन टेन पोर्टल से आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं। आइए जानते हैं इस टेन टेन पोर्टल से आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं। आइए जानते हैं। तो यहाँ पर अनफिनिश्ड सिम्फनी का कार्ड है, टू बी फेयर का कार्ड है, द फेट्स का कार्ड है, को क्रिएट का कार्ड है, द नेक्स्ट इज मेंडिंग का कार्ड है and bottom of the deck पर सोलमेट्स का कार्ड है यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पर मुझे ऐसा नजर आ रहा है ऑलरेडी हम टेन टेन पोर्टल की बात कर रहे हैं तो यहाँ नंबर टेन ही आया है। आपने जिस भी अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा कर्म किए हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत की है, वो काम आज आपका बनने वाला है। मतलब आप दस दिनों के अंदर अंदर आज से वो एनर्जीज चैनलाइज हो जाएंगी। आपको शायद इस काम के रिलेटेड ये फील हो रहा है कि चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, अब आपको इस चीज़ के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए, अचानक से आपका वो काम बन जाएगा। ठीक है, ये चीज़ होने जा रही है इस टेन टेन पोर्टल के साथ। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अब आपके कर्मा को डिवाइन जज करने वाले हैं, इसलिए किसी के अगेंस्ट किसी भी तरीके का फैसला अपने जीवन में नहीं बनाना है जिसमें आपका फायदा हो और दूसरे, दूसरे का नुकसान हो जाए। आपको न्यूट्रल रहकर अपनी लाइफ के फैसले लेने हैं। किसी भी तरफ को इंक्लाइंड होकर फैसले लेंगे तो ये एनर्जी आपके ऑपोजिट काम करनी शुरू कर जाएगी। अगला जो टाइम पीरियड आपका आने वाला है उसमें लक आपको फेवर कर रहा है, तो इस लक का सहारा लेकर आगे बढ़ना आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, इंस्पायर्ड आप छल करना शुरू करते हैं। मन आपका बार-बार करेगा कि हाँ ये थोड़ी सी चीटिंग कर लेते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, फ़र्क पड़ेगा। इसलिए आपको कह रही हूँ कि अब आपको अपनी लाइफ में अपने कर्मों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। कोई भी ऐसा कर्म नहीं करना है जिससे किसी दूसरे का नुकसान हो जाए। ठीक है, यहाँ पर द फेट का कार्ड है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो प्री डिसाइडेड होती हैं, जो हमें मिलती ही मिलती हैं, उन चीज़ों को हमसे कोई छीन नहीं सकता है। अगले दस दिनों में आपकी लाइफ के अंदर कुछ ऐसे ही बदलाव आने वाले हैं। कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे लोग आपकी लाइफ के अंदर एंटर करेंगे जिन लोगों का आपकी लाइफ में आना पहले से ही तय था। ठीक है, तो आपके फेट के अकॉर्डिंग आपकी लाइफ अगले दस दिनों में मूव करती हुई मुझे नज़र आ रही है। ये मौका है जब आपके कर्म और ईश्वर की कृपा मिलकर आपके जीवन को बहुत अच्छा बना सकते हैं। मतलब हर एक चीज़ ईश्वर पर मत छोड़िएगा, आपके कर्म और ईश्वर का साथ, ये दोनों चीज़ें आपकी लाइफ को वंडरफुल बना सकती हैं। ठीक है, तो ये जो ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बरस रही है, इसका पूरा फायदा आपको उठाना है। ठीक है, शायद शब्द मेरे ऐसे हैं बट मैं आपको ये बता रही हूँ इसका फ़ायदा ही उठाना है। ये टाइम ऐसा है कि जब आपको लक सपोर्ट कर रहा है तो फटाफट फटाफट अपने काम कीजिए, आपको उसमें उन्नति मिलेगी, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर मेंडिंग का कार्ड है, अपने तरीकों के अंदर कुछ बदलाव लेकर आइएगा। जिस तरीके से आज के टाइम पर आप अपनी लाइफ का सबसे डिफ़िकल्ट सिचुएशन को फेस कर रहे हैं, जिस जिन तरीकों से आप उस सिचुएशन को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, उन तरीकों में कुछ बदलाव लेकर आइए, आपको सक्सेस डेफिनेटली मिल सकती है। अगले दस दिनों में आप किसी ऐसे पर्सन से मिल सकते हैं जो पर्सन आपकी हर मुसीबत का सॉल्यूशन आपको ला कर देगा, ढूंढ कर देगा। ठीक है, सोलमेट का मतलब ये नहीं है कि आपकी लव लाइफ के अंदर ही इस तरह के चेंजेस होंगे। सोलमेट का मतलब ये है कि वो इंसान आपको इन दस दिनों में मिलेगा जिस इंसान के साथ आप खुलकर अपने दिल की बात कर सकते हैं और उस इंसान के साथ आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा, क्योंकि वो पर्सन आपके सभी सवालों का जवाब बनकर आपके सामने खड़ा होगा। ठीक है, तो ये टेन टेन पोर्टल की ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए। आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस है डिवाइन की आपके लिए। इस टेन टेन पोर्टल को लेकर डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, डिवाइन की क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। इस टेन टेन पोर्टल को लेकर डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन के क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है प्रे फ्रॉम द हार्ट का कार्ड है। The next card is have no fear का कार्ड है। Okay, the next card is embrace your life purpose का कार्ड है। मतलब ऑलमोस्ट सेम सेम से कार्ड्स निकल कर आ रहे हैं। Then is don't settle for less का कार्ड है। The next card over here is regain regain your focus का कार्ड है। And bottom of the deck पर इट्स ऑलमोस्ट ओवर का कार्ड है। डिवाइन आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि जो भी आपके करंट चैलेंजेस हैं ये अब रिजॉल्व हो जाएंगे और आप अपने फ्यूचर की तरफ एक स्माइल के साथ बढ़ने वाले हैं। तो जो वो चैलेंज भरा वक्त है ये इस पोर्टल के खुलने से ख़त्म हो रहा है। ठीक है, डिवाइन आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि वो अब आपको गाइडेंस देंगे आपके सोल पर्पस की तरफ। ठीक है, हर किसी का सोल पर्पस लोगों की हेल्प करना या अपने सोलमेट से मिलना ये नहीं होता है। आपका जो भी सोल पर्पस है उसके लिए डिवाइन आपको गाइडेंस देंगे। ठीक है, आपको अब ना अपने जीवन जीने में मज़ा आने लगेगा। जिस भी काम में आपको मज़ा आना शुरू हो जाए, आप ये समझ लीजिएगा कि वो आपके सोल पर्पस से कहीं ना कहीं रिलेट करता है। ठीक है, तो वो काम करना अब आप शुरू कर दीजिएगा। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अब आपको किसी भी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको अपनी ईगो को भी रिलीज़ करना है, तभी आप उस रास्ते पर चल पाएंगे जो रास्ता डिवाइन अब आपको दिखा रहे हैं। ठीक है, कुछ ऐसी फीलिंग्स हैं आपकी जो आपको पीछे की तरफ को बांध कर रख रही हैं, वो डर है, वो अपने आप अब ऑटोमेटिकली रिलीज़ होंगे और उन डर को रिलीज़ होने दीजिएगा, उन्हें पकड़ कर मत रखिएगा। ठीक है, डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अब आपने जो भी दिल से अपनी प्रार्थनाएं की हैं डिवाइन से, उन प्रार्थनाओं का जवाब आपको एक्शन के रूप में दिखेगा। आपको विश्वास हो जाएगा कि अगर आप सच्चे दिल से प्रार्थना करें तो जितनी मर्जी पहाड़ जैसी मुसीबत हो उससे आप निपट सकते हैं, ठीक है। और अगर अब भी आपको कुछ कंसर्न्स हैं अपनी लाइफ को लेकर, डिवाइन से अपने उन कंसर्न्स को ज़रूर कहिएगा। अभी भी आपको प्रार्थना उसी तरीके से करनी है जैसे आप करते आए हैं, बिल्कुल अपने दिल से, ठीक है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। आपको डिवाइन जब सपोर्ट कर रहे हैं, लक आपको फेवर कर रहा है, तो आपके सपने डेफिनेटली पूरे होंगे। कम चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। शायद ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि आपको ना कुछ ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी जहाँ पर आपको वो नहीं मिल रहा है जो आप चाहते हैं, लेकिन उससे कुछ कम मिल रहा है। अब वो आपके लिए डिवाइन टेस्ट होगा। आप उसे एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं करते हैं। आपको नहीं करना है, क्योंकि जो आप चाह रहे हैं वो भी आपको मिलने वाला है, इसलिए आपको गिव अप नहीं करना है इतनी जल्दी। और अब डिवाइन आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं कि अपना फोकस रीगेन कीजिए, अपनी लाइफ को लेकर फोकस्ड हो जाइए। आपके जो भी गोल्स हैं आपकी लाइफ को लेकर, उनके ऊपर अपना ध्यान टिकाइए, क्योंकि बहुत टाइम हो गया है चैलेंजेस से आप ओवरकम ही नहीं कर पाए हैं, उन चैलेंजेस को आप पीछे छोड़ ही नहीं पाए हैं। अब ईश्वर आपकी मदद कर रहे हैं, तो अब आप अपनी लाइफ में जो बड़ी चीज़ें करना चाहते थे उस तरफ को बढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो ये है डिवाइन की गाइडेंस आपके लिए। सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं, और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So now let's see for pile number two, जिन्होंने ये सेकंड वाली इमेज चूज़ की है। आइए जानते हैं कि ये टेन टेन पोर्टल आपकी लाइफ के अंदर क्या चेंजेस लेकर आएगा, मतलब क्या चेंजेस आपकी लाइफ के अंदर होने जा रहे हैं, जैसे कि ये पोर्टल ओपन हो गया है। तो आइए जानते हैं। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो, आइए जानते हैं। द पावर ऑफ पर्पस का कार्ड है यहाँ पर। Okay, the next card over here is great big love का कार्ड है। The next card is the story teller का कार्ड है। The next card is body and soul का कार्ड है। The next card over here is seeing beyond का कार्ड है। And bottom of the deck पर अ ग्रैंड सिम्फनी का कार्ड है। सो, जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज की है, देखिए मुझे ऐसा नजर आ रहा है ये जो पोर्टल है ना, ये आपकी लाइफ का कोई एक ऐसा चैप्टर है जिसको ये क्लोज करने वाला है। कोई आपका एक ऐसा चैप्टर है जो चलता जा रहा था और उस सिचुएशन से आप निकल ही नहीं पा रहे थे। अब इस पोर्टल के खुलने से अगले दस दिन में आपका वो साइकिल कंप्लीट हो जाएगा और ये जो इतना बड़ा साइकिल, इतने सारे चैलेंजेस वाला साइकिल जो आपने अभी बर्दाश्त किया है, ये आपके लिए एक स्टोरी बनकर रह जाएगा। ठीक है, और इसकी एंडिंग वैसे नहीं होगी जिस तरह की एंडिंग आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। डिवाइन ने कुछ चीज़ें आपके लिए बहुत बेहतर सोची हैं। आपके इस साइकिल की एंडिंग डिवाइन के अकॉर्डिंग होने जा रही है। आप लोगों को बताएंगे बाद में कि ईश्वर ने किस तरह से आपके जीवन का रुख बदला था। ठीक है, अब ये वही टर्निंग पॉइंट है जहां से आपका जीवन कंप्लीटली चेंज हो जाएगा। ठीक है, अब आपको ना अलग सी वाइब्रेशन अपने अंदर महसूस होगी। आप पहले शायद डिवाइन की तरफ को उतना इंक्लाइंड नहीं थे, अब वो इंक्लिनेशन होने वाली है। आप पहले मटीरियलिस्टिक चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व रहते थे, अब मटीरियलिस्टिक चीज़ों में आप उतना इन्वॉल्व नहीं रहेंगे। आपकी स्पिरिचुअल जर्नी शुरू होती हुई मुझे नज़र आ रही है। आपको ये पता लगेगा कि बॉडी की रिक्वायरमेंट्स कुछ और हैं, सोल की रिक्वायरमेंट्स कुछ और हैं, और अब आप अपने सोल पर्पस पर फोकस करना शुरू कर देंगे। आप अपने इस जीवन में क्यों आए हैं, इस चीज़ का जवाब आपको बहुत जल्द मिल जाएगा और आप अपने पर्पस की ओर आगे की ओर मूव करेंगे। ये पर्पस वो है जिसके बारे में आज शायद आपको ध्यान भी नहीं है, आज शायद आप इस चीज़ के बारे में सोचते भी नहीं हैं, लेकिन आने वाले वक्त में अगले दस दिन तक ये पर्पस आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, आपकी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मटीरियलिस्टिक ज़्यादा हैं, तो आप पाइल नंबर वन देख सकते हैं, ठीक है। उसमें एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट करेंगी, क्योंकि यहाँ पर तो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि बिल्कुल ही लाइफ में 360 डिग्री का एक ऐसा टर्न आएगा जहाँ पर जो लोग बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक हैं या फिर जिन्हें अपने कार्मिक से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, उन्हें ये समझ आ जाएगा कि वो खुद एक इल्यूजन में थे और अब उनकी आंखें खुल रही हैं और आंखें खुलते ही ईश्वर उन्हें खुद से मिलवाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। मतलब ऐसा फीलिंग आने वाली है आपको, ऐसे चेंजेस आपके अराउंड होंगे। बहुत सारे आपके पास सवाल हैं जिनके जवाब आपको अभी तक नहीं मिले। अब आप उन सभी सवालों का जवाब अपनी लाइफ के अंदर प्रैक्टिकली मिलता हुआ देखेंगे कि आपको इस चीज़ से या इस पर्सन से प्रॉब्लम थी तो उसके साथ क्या हुआ, उस पर्सन ने आपके साथ ये सब कुछ क्यों किया, ये सारी चीज़ें अब आपको समझ आएंगी। आपकी इंट्यूटिव पावर स्ट्रांग होती हुई नज़र आ रही हैं, ठीक है। और जो आपकी इंट्यूशन पावर है उसको आप मटीरियलिस्टिक चीज़ों में इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। आपका ना एक अलग से कहते हैं ना प्रीत लग जाती है डिवाइन से, वैसी फीलिंग्स अब आपको आएंगी। आप हर एक चीज़ के लिए डिवाइन पर रिलाई करेंगे। लोग आपसे थोड़ा सा कटना शुरू कर देंगे, आपके बहुत कम अब फ्रेंड्स रह जाएंगे। अब आपके साथ सिर्फ वही लोग जुड़-, जुड़ेंगे जो स्पिरिचुअली एक्टिव हैं, ठीक है। और आपको अब अपने जीवन से प्यार हो जाएगा। जिस जीवन को लेकर आप इतना ज़्यादा परेशान रहे हैं, ये रिलेशनशिप नहीं मिला, ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ, आपकी जॉब आपके अकॉर्डिंग नहीं चल रही है, वहीं पर ये चीज़ें अब आपके लिए मैटर ही नहीं करेंगी। अब जीवन को जीने का आपको मज़ा आने लगेगा। आपके एक्शंस और इमोशंस के बीच में एक बैलेंस क्रिएट होता हुआ नज़र आ रहा है। आपका हार्ट चक्रा, आपका क्राउन चक्रा और आपका थर्ड आई चक्रा बहुत ज़्यादा एक्टिव होने वाला है, जिसकी वजह से आपको ऐसा फील होगा कि डिवाइन ना आपके पास आकर आपको गाइडेंस देते हैं। डिवाइन आपको जो भी सिखाना चाहते हैं बिल्कुल आपके साथ खड़े होकर वो आपको उन चीज़ों की गाइडेंस दे रहे हैं। इतनी ज़्यादा वाइब्रेशंस आप डिवाइन की तरफ से महसूस करेंगे, ठीक है। तो ये पोर्टल तो आपकी लाइफ के अंदर एक चमत्कार बनकर आ रहा है। जो चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट थी अब वो अनइम्पॉर्टेंट हो जाएंगी और जिन चीज़ों के बारे में आपने कभी सोचा ही नहीं वो चीज़ें अब आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखेंगी, ठीक है। एक बहुत बड़ी अचीवमेंट इस पोर्टल के खुलते ही आपको मिलने वाली है। आपकी ज़िंदगी कंप्लीट होती हुई नज़र आ रही है। एक्चुअली जी तो हम सब रहे हैं, लेकिन ज़िंदगी जीने में मज़ा किसी किसी को ही आता है। अब आपको जीवन जीने का उस तरह का मज़ा आने वाला है। ऐसी एनर्जीज यहाँ पर आपके लिए फॉर्म हो रही हैं। तो ये पोर्टल आपके लिए बेहद खास है, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बताऊं, यहाँ पर नंबर नाइन बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। Six plus three nine, Seven plus two nine, okay, and then one again, eight plus one nine. मतलब यहाँ पर अभी स्पिरिचुअल साइकिल स्टार्ट होगा और हो सकता है अगले साल अक्टूबर तक ये साइकिल पूरा हो, क्योंकि जो चीज़ें यहाँ पर स्टार्ट होंगी ये आपकी लाइफ को बहुत अच्छे तरीके से और बहुत लंबे तरीके, बहुत लंबे टाइम तक प्रभावित करती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये साइकिल की शुरुआत हो रही है, क्योंकि अगर मैं कह रही हूँ कि टेन टेन साइकिल एक कंप्लीशन को मार्क करता है, तो एक कंप्लीशन के साथ एक नई शुरुआत भी जुड़ी हुई होती है। हर एंड के साथ एक बिगनिंग जुड़ी है, हर बिगनिंग के साथ एक एंड जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर आपकी एक नई शुरुआत हो रही है। ओके, तो ये पोर्टल आपकी लाइफ में इस तरह के चेंजेस लेकर आया है। आइए जानते हैं हम इस डेक से, इस पोर्टल से आपकी लाइफ में क्या बदलाव आने वाले हैं, आपकी कौन सी विशेस पूरी होने जा रही हैं, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर चॉप वुड का कार्ड है। The next card is exchanging gifts का कार्ड है। The next is round and round का कार्ड है। पीस का कार्ड है। The next is happy happy का कार्ड है। And bottom of the deck पर अ लेग अप का कार्ड है। देखिए, आपकी लाइफ के जो भी चैलेंजेस चल रहे थे अभी तक और उन चैलेंजेस से डील करने का तरीका आपको समझ नहीं आ रहा था, वो चैलेंजेस यहाँ पर ख़त्म होते हुए मुझे बहुत क्लियरली नज़र आ रहे हैं। आपके सारे चैलेंजेस अब ओवर हो जाएंगे, ठीक है, और आपको ऐसा लगेगा ये कोई चैलेंज था ही नहीं, आप ही को इतनी समझ नहीं थी कि इस सिचुएशन से डील कैसे करना है। यहाँ पर डिवाइन आपको गाइडेंस देंगे, वो चैलेंजेस आपके ख़त्म हो जाएंगे। एंड जो भी आपकी टेंशन्स चल रही हैं, जो भी आपकी एंजाइटीज़ हैं, जो भी मटीरियलिस्टिक चीज़ों के साथ आपकी जो अटैचमेंट है, वो सब ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। आपकी लाइफ में एक क्लीनिंग प्रोसेस चलने वाला है। आपकी माइंड, सोल सब डिटॉक्सिफाई होने वाला है, ठीक है। तो ये एनर्जीज आपके लिए चलती हुई मुझे नज़र आ रही हैं। प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिकली अपने आप सॉल्व होंगी। आप अब उन प्रॉब्लम्स के ऊपर ज़्यादा फोकस ही नहीं करने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि इन प्रॉब्लम्स के ऊपर फोकस करके आपने ऑलरेडी अपना टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब किया है। ये प्रॉब्लम्स एक्चुअली प्रॉब्लम्स नहीं हैं, ये तो ऐसा साइकिल है जो एक प्रॉब्लम ख़त्म होगी तो दूसरी साथ ही स्टार्ट हो जाएगी। इतनी आपको अवेकनिंग होने जा रही है। अभी तक जिस कार्मिक सिचुएशन में आप गोल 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 घूम रहे थे, वो कार्मिक सिचुएशन एंड हो जाएगी, ठीक है। और आप इस कार्मिक सिचुएशन में फंसे क्यों हैं, या आपका इस कार्मिक के साथ क्या बॉन्ड था, क्यों आपने इतना पेन सहन किया, ये सारी चीज़ें आपको क्लियरली समझ आएंगी। अभी तक तो इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा इल्यूजन है आपको, आपको क्लैरिटी ही नहीं है कि ये कार्मिक पर्सन आपको इतना ज़्यादा हर्ट क्यों कर रहा है। लेकिन अब आने वाले वक्त में आपको क्लैरिटी हो जाएगी। अगले दस दिन में आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत बड़ा बदलाव आएगा। अगर अभी तक आपने अपने सोल पर्पस की और कोई भी कदम बढ़ाया है या आपने कभी सोचा भी है कि हाँ मेरा कोई सोल पर्पस है और मुझे वो पर्पस पूरा करना है, तो आपको उस तरह की एनर्जीज डिवाइन की तरफ से भी अब मिलने वाली है। और जिन्होंने नहीं सोचा है उनके अंदर ये ज्ञान अपने आप आएगा कि उन्हें बेसिकली जाना किस डायरेक्शन में है, वो यहाँ पर क्या करने आए हैं। इस पोर्टल के खुलने के साथ एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप पॉजिटिव रहकर हर एक चीज़ अपनी लाइफ के अंदर करेंगे तो सामने से आपको पॉजिटिविटी मिलेगी, और अगर आप एक बार भी नेगेटिव हो जाएंगे तो आपको इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी मिलेगी कि उससे कोप अप कर पाना आपके लिए मुमकिन नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर पीस का कार्ड है, जिस शांति का अनुभव आप बहुत लंबे टाइम से करना चाह रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि आपके जीवन में शांति एस्टैब्लिश हो भी सकती है कभी कि नहीं। जिस शांति को आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो शांति अब आपको मिलने जा रही है। ये जो फीलिंग ऑफ लॉस है आपके अंदर, वो फीलिंग अब ख़त्म होगी। ठीक है, आपके अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं चलेंगी, बट जिस अकॉर्डिंग ये चलने वाली हैं वो बहुत ही खूबसूरत है। आपकी लाइफ के ऑलमोस्ट हर एक स्फीयर में आपको हैप्पीनेस मिलेगी। एक्चुअली ये हर एक स्फीयर की हैप्पीनेस नहीं है, ये हैप्पीनेस है इंटरनल हैप्पीनेस। आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास होता तो कुछ नहीं है लेकिन वो फिर भी बहुत खुश होते हैं। वो होती है इंटरनल हैप्पीनेस, और आपको एक्चुअली पता ही नहीं है कि खुशी होती क्या है। अब ईश्वर आपको वो एहसास देने वाले हैं कि एक्चुअली लाइफ के अंदर खुशियाँ कहते किसको हैं। ठीक है, तो ये हैप्पीनेस के लिए खुद को तैयार कीजिए, एक्सेप्ट कीजिएगा। और अगर फिर भी आप किसी चीज़ को लेकर चिंता करने ही वाले हैं या आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं इससे क्या होने वाला है, स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन से हमें क्या फ़ायदा होगा, तो जिनकी ये ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होती ना, उनकी सारी ज़िंदगी उलझी ही रहती है। ठीक है, तो आपको ये मौका मिल रहा है इस स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन का, तो इस ट्रांसफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कीजिएगा। अगले दस दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। कुछ लोगों के केस में ये जो कार्मिक सिचुएशन है ये एकदम से ओवर हो जाएगी। ठीक है, तो ये पोर्टल आपके लिए वरदान साबित हो रहा है। ओके, सो आइए अब हम इस डेक से जानते हैं कि डिवाइन आपको इस पोर्टल के रिगार्ड में क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए इस पोर्टल के रिगार्ड में, आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं।
तो पहला कार्ड है यहाँ पर open up to your spiritual gifts. I am very very amazed and thank you divine कि आपने मेरे को एक मैसेंजर के रूप में चूज़ किया। I am really very thankful. मैंने आपको कहा कि ये जो पाइल नंबर टू है वो स्पिरिचुअल लोगों के लिए निकल कर आई है, जिनकी लाइफ के अंदर स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन होगी या जो स्पिरिचुअलिटी के पाथ पर चल रहे हैं, ठीक है। और उसी तरीके की गाइडेंस भी यहाँ पर निकल कर आ रही है। Angels of healing are with you. The next card is trust the guidance you are receiving. Wow, increase your knowledge. Wow wow wow, and your prayers are being answered का कार्ड है। I am amazed, मतलब मुझे गूजबम्स हो रहे हैं। यू आर प्रोटेक्टेड का कार्ड है। ओके, सो डिवाइन आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि आप अब अपनी असली पहचान हासिल करने वाले हैं। आप अपनी लाइफ के अंदर अब कुछ ऐसे गिफ्ट्स एक्सपीरियंस करेंगे जो स्पिरिचुअल होंगे, फिजिकल गिफ्ट्स नहीं मिलेंगे आपको। आपको हमेशा अब इस पोर्टल के खुलने के बाद जब भी कोई गाइडेंस मिलेगी उसके अंदर आपकी स्पिरिचुअल असेंशन कहीं ना कहीं छुपी हुई होगी, तो हर एक गाइडेंस को डीकोड करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। और आपके कुछ स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं जो आपके अंदर ही हैं, अभी तक आप उन गिफ्ट्स को पहचान नहीं पाए हैं। अगले दस दिन में आपको इस चीज़ के बारे में भी कुछ ना कुछ नॉलेज ज़रूर मिलेगी। Angels of healing are with you. Divine आपको ये कहना चाहते हैं कि आप आपकी लाइफ की हीलिंग डिवाइन खुद करेंगे। आपको आर्केंजल रफेल से ग्रीन लाइट मिलेगी जो आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी। आपके एक्शंस और इमोशंस के बीच में बैलेंस एस्टैब्लिश होगा, आपकी स्पिरिचुअल असेंशन होगी, ठीक है। ये डिवाइन की गाइडेंस है आपके लिए और ये सबसे अमेजिंग कार्ड है, trust the guidance you are receiving. आपको जो आज गाइडेंस मिल रही है इस पर विश्वास रखिए, ठीक है। आपको आपकी सभी चिंताओं से मुक्ति मिल जाएगी क्योंकि आज की जो गाइडेंस है वो डिवाइन गाइडेंस ही है आपके लिए। जिन चीज़ों के बारे में आपने कभी सोचा नहीं था कि आप उस डायरेक्शन में मूव करेंगे, अब आप ऑटोमेटिकली उस डायरेक्शन की ओर बढ़ेंगे। आपको बहुत सारे नॉलेज मिलेगी, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होंगी और आपको अब कोई ऐसा मेंटोर मिल सकता है जो इस एनर्जी को आपकी लाइफ में चैनलाइज करने में आपकी मदद करेगा, ठीक है। तो कोई गुरु आपको मिलता है, गुरु का मतलब ये नहीं होता है कि जिन्होंने चोला डाला हुआ होता है, कोई भी ऐसा पर्सन जो आपको आपके सोल पर्पस तक ले जाए, जो आपकी स्पिरिचुअल असेंशन में आपकी मदद करे, ऐसा कोई पर्सन अगले दस दिनों में आपको मिलने वाला है। आपने जो भी ईश्वर से प्रार्थनाएं की हैं उनका जवाब आपको मिल रहा है। बहुत जल्दी आपकी लाइफ के अंदर कुछ ऐसे चेंजेस होंगे जो आपने मूवमेंट पर इस टाइम पर एक्सपेक्ट नहीं किए हैं, क्योंकि आप बहुत टाइम से उन चेंजेस के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन उन चेंजेस को आप अपनी लाइफ में अभी तक एक्सपीरियंस नहीं कर पाए हैं। वो चेंजेस अब होंगे, ठीक है। आपको डिवाइन की तरफ से प्रोटेक्शन मिल रही है, आपको डिवाइन ने एक लाइट बबल में सेव किया है। अब आपको कोई भी बाहर की एनर्जीज अफेक्ट नहीं कर सकती हैं, ठीक है। तो आपको ये गाइडेंस मिल रही है, ये ब्लेसिंग्स मिल रही हैं डिवाइन की तरफ से। सो आई होप जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है, soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.